बरसाद गिरी और कानों में इतना कह गई कि गर्मी किसी की भी हो, हमेशा नहीं रहती शम्शान तेरा हिसाब बड़ा ही नेक है, तेरे अहां अमीर हो या गरी, सब का बिस्तर एक है दिग्रियां तो तालीम के खर्चे की रसीदे हैं, ग्यान तो वही है जो किरदार में जलके सत्य कभी कमजोर नहीं होने देता, ग्यान कभी दुखी और भैभीत नहीं होने देता, और प्रेम कभी घ्रना नहीं करने देता बुरा समय आपको जिन्दगी के उन सभी सच्चाईयों का सामना करवाता है जिनका आपको अच्छे समय में कभी खयाल भी ना आया होगा जो मिल रहा है तुम्हें वही तुम्हारे लिए बहतर है ये तुम नहीं जानते पर देने वाला बहुत भी जानता है धैरे कड़वा हो सकता है परन्तु उसका फल सदैव मीठा ही होता है सिंदगी में सोच का अंधेरा रात के अंधेरे से जादा खतरनाक होता है इसलिए जिन्दगी में चिंता नहीं बलकी चिंतन करें नरक के तीन द्वार हैं वासना लालच और क्रोध क्रोध मस्तिश्क के दीपक को बुझा देता है क्रोध आने पर चिलाने के लिए ताकत नहीं चाहिए पर क्रोध आने पर चुप रहने के लिए बहुँँ ताकत चाहिए मौन सबसे अच्छा उत्तर है किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जो आपके शब्दों का महत्व न समझे किसी व्यक्ति के प्रती इतना भी समर्पन नहीं होना चाहिए कि आप स्वयम को ही धीरे धीरे खोने लग जाए अपने कर्म पर अपना मन लगाओ ना कि उसके फल पर जैसे तेल समाप्त हो जाने पर दीपक बुझ जाता है उसी प्रकार कर्म के शीन हो जाने पर भाग्य भी नस्थ हो जाता है प्रार्थना और ध्यान इंसान के लिए बहुत आवश्यक है प्रार्थना में भगवान आप की बात सुनता है और ध्यान में आप भगवान की बात सुनते हैं घर तब तक नहीं तूटता जब तक फैसला बड़ों के हाथ में होता है पर जब घर का हर कोई बड़ा बनने लगे तो फिर घर तूटने में देर नहीं लगती मजाख में अक्सर इंसान दिल की बात बोल जाता है बस समझने वाले समझ जाते हैं और ना समझने वाले उसे मजाख समझ कर भूल जाते हैं लड़ लो जगड़ लो पर परिवार से अलग होने की कभी मत सोचो क्योंकि उन पत्तों की कोई कद्र नहीं होती चो पेड़ से अलग होकर गिर जाते हैं कोई तूटे तो उसे सजाना सीखो कोई रूठे तो उसे मनाना सीखो रिष्टे तो मिलते हैं मुकद्दर से बस उन्हें खूपसूरती से निभाना सीखो सबका खयाल रखो पर अपना भी खयाल रखो हमेशा मुस्कुराते रहो कभी अपने लिये तो कभी अपनों के लिये झाल रखो